प्रस्तावना भारत का समविधान सबसे पहले हम यह समझते हैं कि शब प्रस्तावना का शाबदिक अर्थ क्या है का शाबदिक अर्थ है भूमिका या फिर परिचे किसी किताब या किसी कानूनी किताब की समविधी जिसको हम अंग्रेजी में statute भी बोलते हैं इसी प्रकार से भारत के सम्विधान काफी परिचे अगर कोई देता है तो वह उसका मुख्य प्रिष्ट सम्विधान के अंदर उसका preamble याने की उसकी प्रिस्तावना देती है जो हम यहाँ अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं वह भारत का सम्विधान जो हमारी मुख्य कानूनी किताब है उसके प्रिथम प्रिष्ट की तस्वीर है उसके मूल प्रती की तस्वीर है यह तस्वीर थोड़ी साफ नहीं है इसलिए मैंने साथ ही साथ लिख भी दिया है इसमें लिखा है हम भारत के लोग भारत को एक संपून प्रभुत्व संपन लोकतंत्रात्मकर गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को समाजिक आर्थिक और राजनेतिक नियाय विचार अभिव्यक्ति वि इकता सुनिष्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए द्रिड संकल्प होकर अपनी इस समविधान सभा में आज तारीक 26 नवंबर 1989 मिती मार्ग शीर्ष शुकल सप्त्मी समवत 2006 विक्रमी को एतर द्वारा इस समविधान को अंगिकृत अधिनियमित और आत्मार्प है जिस पर पूरा भारत का समविधान खड़ा है या उस प्रस्तावना को हम यह भी कह सकते हैं कि समविधान की एक जाकी है बहुत से राजनेतिक विद्वानों ने समविधान की इस प्रस्तावना को उसकी आत्मा का दर्जा दिया है किसी ने उनको उसकी आइडेंटिटी का परन्तु सवाल उठता यह है कि आखिर में प्रस्तावना की अभश्यक्ता क्या है बहुत से लोगों का मत यह है कि भारतिय सम्विधान में प्रस्तावना इसलिए डाली गई क्योंकि यह सबसे पहली बार स्युक्तराश्च अमेरिका के सम्विधान के अंदर डाली गई है एक नजर से देखा जाए तो यह सही भी है परन्तु इसको सरफ इसलिए इस किताब के अंदर डालना जरूरी था ऐसा नहीं कह सकते जैसा कि बहुत से विद्वानों ने कहा कि यह हमारे भारतिय सम्विधान के परेचे को बताती है उसकी भूमिका को बताती है इसलिए भी कह सकत कि इस सम्विधान का लेक आंद कहा है ओंडे le Node की ठे नहीं की सबसे पहले शुरूजब करता है बोलते हुए कि हम भारत के लोग तरीके से देखा जाया तो इस तिरोट बताता एं प्रस्तावना को या सम्विधान को उसकी असल ताकत कहां से मिलती है उसका स्त्रोत क्या है तो वह हम याने की भारत के लोगों को उन्होंने इसमें चिन्हित किया है दूसरी चीज हमें पता लगती है उसकी प्रकृति याने कि भारत के सम्विधान की प्रकृति क्या है भारत क कहता है कि भारत को एक संपून प्रभुत्व संपन अर्थात सार्व भॉम समाजवादी धर्म निर्पेक्ष लोक तंत्रात्मक गनराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को अगर सिर्फ इन अक्षरों को देखे इन शब्दों को देखे तो यहां लिखा है भा पांच खूबियां हम गिनवा रहे हैं यानि कि पांच इसकी प्रकृति हैं जो भारतिय संपून दिखाई देती हैं उसके आगे यह कहता है कि तथा उसके समस्त नागरिकों को अगर ध्यान से देखा जाए इसमें शब्द नागरिकों का इस्किमाल किया गया है यानि कि नागरिक नहीं है उनके बारे में यहां कुछ नहीं बोल रहा इसके आगे वे कहता है कि सम्विधान का उदेश्य क्या है प्रस्तावना से हमें पता लगता है कि सम्विधान का उदेश्य है लोगों को न्याय दिलाना जिसमें कि तीन प्रकार के न्याय उन्होंने चिन्हित कि हैं जिसमें सामाजिक नयाय आर्थिक और राजनयतिक नयाय शामिल है उसमें स्वतनत्ता बताई गई है कि हम लोगों को हम यहां के नागरिकों को पांच तरीके की स्वतनत्ता देने का विश्वास दिलाते हैं जैसे कि विचार की स्वतनत्ता अभिव्यक्ति विश्वास धर् कर सकता है उसके आगे समानता की भी बात करता है वो कहता है कि प्रतिष्टा और अफसर की समानता भी सरकार देगी तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राश्र की एकता और खंडता सुनिश्चित करने वाली बंदुता को भी बढ़ाया जाएगा यह सब बातों को लेते कि जब उसको अंगीकृत या अधिनेमित किया गया है वो उन्होंने बताया है कि 26 नवंबर 1949 इसवी को इसको लिखा गया या इसको अपनाया गया अगर ध्यान से दिखा जाए तो यहां ब्रेकेट के अंदर यहां कोष्टक के अंदर इसकी हिंदी तारीक भी लिखी गई है जो है मिती मार्गशी शुकल सप्टमी समवत 2006 विक्रमी और साथ ही साथ इसका एक और तत्व है जो है उसकी स्वीकृति इसकी स्वीकृति जो है उस पे लिखा गया है कि इस तारीक को एतत द्वारा इस समविधान को अंगीकृत अधिनेमित और आत्मार्पित करते हैं यान इस तारीक को एतत द्वारा इस समविधान को अंगीकृत अधिनयमित और आत्मार्पित करते हैं। बीच की बातों को मैंने हटा दिया है या मैंने नहीं बोला है। सर्व इसलिए कि यह समझते हुए कि यहां भारत के लोग अपने ही आपको यह चीज आत्मार्पित कर रहे हैं। जिसमें उन्होंने उसकी कुछ विशेशताएं भी बताई है। सवाल आगे यह उठता है कि क्या समविधान जो है कि यह समविधान का मुख्य हिस्सा है। और साथ ही साथ दूसरा सवाल भी लोगोंने कई वार उठाया कि क्या पृस्तावना को संशोधित किया जाता है। खेर प्रतम सवाल का जवाब में यही कहूंगा कि आगे आने वाली वीडियोस के अंदर हम इसको खुल के बात करेंगे अभी के लिए समझना ये काफी रहेगा कि हाँ सम्विधान में प्रस्तावना की एक एहम भोमिका है और से एक मुख्य हिस्सा ही माना गया है दूसरे सवाल के लिए जिसमें लिखा गया है कि क्या प्रस्तावना को संशोधित किया जा सकता है क्या प्रस्तावना में भी फेर बदल किये जा सकते हैं अगर हम ध्यान से देखें, जो हमने मूल प्रती प्रस्तावना की सबसे पहली बार देखी, उसमें लिखा है हम भारत के लोग, भारत को एक संपून, प्रभुत्व संपन, लोकतंत्रात्मक, गंडराज्य बनाने के लिए आगे, नागरिकों के लिए, तो इसमें तीन शब्द और गंडराज्य पांच, अर्था दूसरे और तीसरे नंबर पे लिखे गए यह जो दो शब्द हैं, यह हमें मूल प्रती के अंदर नहीं दिखाई लिए, इसी प्रकार से अगर हम आगे देखें, अंत में यहां पर लिखा गया है, तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राश्र की एकता सुनिश्चित करने वाली बंदुता, परंतु हमने जब यह इसको बाद में पढ़ा, तो हमने यहां देखा व्यक्ति की गरिमा और राश्र की एकता और अखंडता, जो हमने यहां अंडरलाइन किया है, और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंदुता, इस शब्द को भी डाला गया है, तो हाँ हम यह कह सकते हैं कि संवेधान को संशोधित किया जा सकता है, असल में सन 1906 तर में श्रीमती इंद्रा गांदी जो उस समय की प्रधान मंतरी रही, उन्होंने 42 संशोधन के तहट प्रस्तावना के अंदर कुछ संशोधन किये और यह त तीन शब्दों को उसके अंदर डाल दिया गया, तो इस प्रमाण के अधार पर हम यह कह सकते हैं कि हां प्रस्तावना को संशोधित किया जा सकता है, इसके आगे हम देखते हैं कि मुहमद हिदायत उल्ला जी जो भारत के पूर मुख्यन आधीश रह चुके हैं, उन्होंने प्रस्तावना के लिए क्या कहा है, उन्होंने अपनी किताब Democracy in India and the Judicial Process में भारत के प्रस्तावना के लिए कहा कि प्रस्तावना संयुक्त राज्य अमेरिका के सोतनत्रता की घोशना की तरह है, जिसको हम American Declaration of Independence भी कहते हैं, सोतनत्रता की घोशना की तरह है, लेकिन एक घोशन करांती बदल सकती है, अगर ध्यान दें, तो उन्होंने यह कहा, कि हाँ, यह एक नकल के रूप में दिखती है, पर उस नकल से कहीं जादा है, इसमें उस राजनेतिक समाज की एक छवी दिखाई देती है, जो भारत को बतलाती है, और साथी साथ वही यह भी कहते हैं, यह ग प्रस्तावना में जो शब्द हैं, वे आये कहां से, या उसकी गंगोत्वी शुरू कहां से हुई, असल में सन 13 दिसंबर 1949 के अंदर श्री पंडित जवहारलाल नहरू ने एक उदेश्य प्रस्ताव दिया था, जिसको समविधान सभा के अंदर पारेत भी किया गया, जिसमे उन्हें कुछ बाते कहीं थी, उन कुछ बातों में जो चीजे हमारे लिए हैं, प्रस्तावना के लिए खास्ती हमने उनको यहां लिखा है, जिसमें वह कहते हैं कि यह समविधान सभा भारत को एक सुर्तंत्र सार्व भॉम, गंडराज्य और उसके भविश्य शासन के लिए एक समविधान बनाने के लिए अपनी द्रड और गंभीर संकल्प की घोशना करती है, यानि कि उनका यह कहना था कि हम इस तरीके का समविधान बनाना चाहते हैं, समविधान सभा के अंदर, जो उसको सुर्तंत्र भारत के सभी अधिकार और शक्तियां, सरकार के अंगों अधिकार वह शक्तियां उसके लोगों से प्राप्त होंगी, उन्होंने कहा कि यह इसमें जो भी ताकते मिलने वाली हैं, जो सरकार को मिलेंगी, वह उसके लोगों से ही प्राप्त होनी चाहिए, वह ताकत उसकी जनता उसको दे, उसके नागरिक उसको दे, उसके बाद वह क और क्रिया की सुतंत्रता कानून और सार्जनिक नैतिकता के अधीन होंगे। उन्होंने कहा कि हम भारत के नागरिकों को बहुत सी चीज जो हैं उसके अंदर उन्हें आश्वासित करेंगे, हम उनकी चीज सुरक्षित करेंगे। जिसमें उसमें नियाय मिलेगा उन्हें, उन्हें के कई प्रकार के समानताई मिलेंगी, उनको बहुत सी चीज़ें प्रेक्टिस कर सकते हैं, उनकी क्रिया मिला सकते हैं, उपासना कर सकते हैं, वे वसाय कर सकते हैं। और साथ ही साथ वे सारी चीजे कानून और सार्जनिक नैतिकता यानि कि morality और justice system के अधीन रहेंगे उसके उपर भी कुछ checks and balances उन पर कुछ regulations लगेंगे परन्तु हम फिर भी उसके साथ उन्हें आश्वासित करते हैं कि यह सब उन्हें मिलेगा उसके आगे वे कहते हैं कि जिसमें अल्प संख्यकों पिछडे और आदिवासी शेत्रों और दलित एवन अन्य पिछडे वर्गों के लिए परियाप्त सुरक्षा उपाए प्रदान किये जाएंगे यानि कि हम जो खास हमारे दल हैं, हमारे कुछ खास जो लोग हैं, जो अलप संख्यक समाच से हैं, ऐसे समुदाय से आते हैं, उनको हम कुछ खास चीजे देंगे, जिससे कि वो में स्ट्रीम में आ सके, जो साथ में मुख्य लोगों के साथ, जो बाकी लोगों के साथ कंधे से क सफंधा मिलाके मिले सफार को चल सके.. इस चीज़ को भी वहन आशवासित करते हैं.. तो अगर हम देखें.. कि समविधान के प्रस्तावन आंदर हमार को वह सभी चीज़े मिलती हैं.. जो उन्होंने उस देश्य प्रस्ताव के अंदर लिखी थी, वो हमें काफी हर्थ तक अगे दिखाई देती हैं, आशा है कि आपको इस प्रस्तावना शब्द को समझने में आसानी रहे होगी, आने वाली अगरिम वीडियोस के अंदर हम इस प्रस्तावना में दिये गए शब् जैसे लोकतंत्र, गणराज्य, स्रारभोम, शक्ति या इस तरीके की बहुत सी बातों को विस्तार के अंदर चर्चा करेंगे, धन्यवाद.